कोई आलोचना नहीं कर रहा हूं लेकिन यह हमें जानना पड़ेगा कि दोस्त कौन है दुश्मन कौन है जो दल यह कहता है कि OBC की अरक्षन और OBC का प्रतिनित्व नहीं दिया जाएगा निश्यत तोर से वो हमारे दुश्मन कहा गया कि किसी की आलोचना नहीं करे अमरित काल ह मैं केंद्र की सरकार की आलोचना नहीं करना चाहता हूं लेकिन जंगरना ही रोक दी गई क्योंकि जाती जंगरना करने की मांग उठी थी मैं आलोचना नहीं करना चाहता हूं लेकिन इस देश के प्रदान से वक ने कहा कि हमारी पार्टी 7 अपरिल से लेकर 14 अपरिल तक समा प्रतिनित्म नहीं तो जैफूले जै शाहुजी महराज जै पेरियार जै भीम जै मंडल मंच पर बेठे सम्मानिय सांसद और एक पाटी के और एक देश में एक मिशन के साथ पूरे देश में जो घुम रहा है मानिय सांसद पी विलसन साहब मानिय नियाय दिश पूर नियाय दिश नियाय मूर्थी विरेंद सिंग यादव जी इस सभा के अद्यक्ष और संगठन के अद्यक्ष डॉक्टर राजेंदर वर्मा जी हमारे प्रियसाथी डॉक्टर रतनलाल जी इस सभा में के आयोजक्ष में श्री महेंदर मंदल जी और डॉक्टर साहब जो बैठे हैं और सामने जो उतराखंड के अलग-अलग समाज से आयो आज की महत्पुन बैठग में हिस्सा लेने जो आये हैं उनको मैं पुना अविवादन करता हूँ I'll speak few lines in English because I want Wilson sahab to understand also some of the things what I want to say Wilson sahab आज आये हैं बहुत दूर से चिन्नाई में थे तीन बजे उनकी flight थी और हैदराबाद होके flight बदल के वो पहुंचे हैं और फिर उन्हें साड़े-पांच बजे तक यहां से वापस जाना है तो एक mission का जो एक आगरा होता है एक जुनून होता है उस जुनून के साथ है मैं उनका और मैं चाहता हूँ आप लोग ताली बजा कर उनके इस जुनून का स्वागत कर कहा गया कि किसी की आलोचना नहीं करें अमरित काल है आलोचना कैसे की जाएगी अमरित काल क्या है अमरित काल जब सागर मन्थन हुआ था तो उसमें अमरित भी निकला था विश भी निकला था अमरित को पाने वाले देवता थे और वो देवता आज के कौन है सवर्ण है हमारे हिस्से में विश है लेकिन हम किसी की आलोचना नहीं करें इस देश के सम्विधान ने कहा कि कमिशन बननी चाहिए और कमिशन की रिपोर्ट आई बावा साब भीमराव अमबेटकर ने तीन वज़ा से इस्तिफा दिया था नहरूजी के कैबिनेट से हिंदू कोड़ बिल और पिछड़ा वर्ग आयोग का ना बनना उसमें महत्पुर्ण कारण थी उनके धवाब में काका कालेलकर कमिशन बनाया गया काका कालेलकर कमिशन ने कहा कि भविश्य में जो भी पिछड़े वर्ग के लिए अंकलन होगा उसके लिए 1961 के गन्ना में जन गन्ना में जाती का समावेश जरूरी हलाकि वो स्वयम ब्रामन समाज से थे उन्होंने अपने ही रिपोर्ट में कहा कि मैं से एगरी नहीं करता हूँ 20 साल लग गए जनता पार्टी की सरकार में बिपी मंडल साहब की अध्यक्ष्टा में जब कमिशन आई उन्हें भी ये समस्या आई मंडल कमिशन ने भी कहा कि जो आगे 1980 में या 1991 में जनगना होनी चाहिए उसमें जाती का जरूर जनगनना हो लेकिन एक भय है एक भारी डर है 2011 में संसद की सर्वमान सर्व सम्मती से पारित एक एक पार्टी यहां तक की भारतिय जनता पार्टी ने भी विरोध नहीं किया था कि आगे जो जनगनना हो उसमें जाती की समावेशी हो जाती की गनना भी की जाए लेकिन एक सर्वे किया गया पाच हजार करोड बारत सरकार ने कुछ एंजियोज को दिये और उसकी रिपोर्ट भी नहीं बताई जा रही है उसके चंदर रिपोर्ट जिसमें कहा गया कि कुछ धर्म के लोग बढ़ गया है वो अरुण जेटली जी ने सारवजनिक किया बाकी रिपोर्ट दबा कर बैट गई एक बात सोचने किया आज तमाम लोग यहां उतरा खंड से हैं सभी बहुत सोचने वाले और गंबीर लोग है आपके कारण समाज में हमारी बात जाएगी दूर तक जाएगी क्यों इतना भय है जाती जनगना से अभी जो जाती जनगना की मांग उठी समवैधाने किये वह जरूरी है हर दस साल में जनगना होनी चाहिए मैं केंद्र की सरकार की अलोचना नहीं करना चाहता हूँ लेकिन जनगना ही रोक दी गई क्योंकि जाती जनगना करने की मांग उठी थी तैक ही अगया है कि 2024 में चुनाओं के बाद अगर जीतेंगे तो जनगना में जाती होगी नहीं और हारने का सवाल नहीं उठता है क्योंकि हमारे पास EVM और इस परिस्तिती में तमाम पिछड़े वर्ग के लोग पिस रहे हैं अभी उत्तर प्रदेश में एक आदेश जारी हुआ और EWS का जो आसमवैधानिक कैटेगरी बना जिसकी अकेली एक पार्टी ने सुप्रीम कोट में चैलेंज किया वो DM के पार्टी है और उनके लिए वकील जो थे वहाँ सुप्रीम कोट में वो पिलसन साहब थे सुप्रीम कोट ने बिना सुने खारिज कर दिया है उसे मैं आगरा कर रहा हूँ हमारे एक राजनितिक पार्टी से भी चुड़े हैं और अभी ने तीन अप्रिल को दिल्ली में महराष्ट सदन में एक बड़ी सभाग की थी जिसमें पाच मुख्यमंत्री स्तर के लोग खुद्स चालिन साहब अशोग गैलोच साहब जारखंड के एमंद सोरेन साहब तेज़ेश्वी आदव मुख्यमंत्री बिहार और पुर्मुख्यमंत्री उत्तर प्रदेश अखलेश यादव विरप्पा मुहिली साहब करनाटक से कॉंग्रेस के तमाम लोग डियम के पार्टियों और कई और पार्टियों के सांसक 16 सांसक 19 पार्टियां 23 जगह से 23 राज्यों से शामिल हुए और सबकी एक मान थी कि जाती जंगन ना की जाए मैं आलोचना नहीं करना चाहता हूँ लेकिन इस देश के प्रदान से वक ने कहा कि हमारी पार्टियों साथ अप्रिल से लेकर 14 अप्रिल तक समाजिक न्याय सप्ता बनाएगा क्या हुआ उस सप्ता में सिर्फ समाजिक अन्याय हुगा तमाम पिछड़े वर्ग के अधिकार का हनन हो रहा है और हम लोग सिक्षन संस्था से जोड़े हुए है डॉक्टर रतनलाल भी और डॉक्टर राजंदर वर्मा भी है हमारे डलित साथी स्विसाइड कर रहे है ओबिसी सिक्षक हिंदू कॉले जहां पढ़ाते है रतनलाल जी नौकरी से निकाले गए और उन्होंने स्विसाइड की सुदर्शन जो हाईटी में है थे डलित समाज के स्कॉलर स्विसाइड के रोहित विमुला से आज तक ये सलसल चलता आ रहा है तो ये कब तक हम साएंगे मैं बलसंज आपको जाना है लेकिन कुछ ये तो एहम बाते मैं इसलिए आपके साथ शेयर कर रहा हूं कि ये जरूरी है जानना कि समविधान क्यों खत्रे में समविधानिक प्रविधान आपने कहा आरक्षन समविधान में प्रतन जनिदिदब तबते होगा जब यह पता चलेगा कि किस समाज के कितने लोग हैं इसको नहीं पता लगने देने के लिए खुद धालितों में पिछड़ों में आदिवासियों में कि यह तुम्हारा हक खा गया वो जाती खा गया अगर जाती जंगरना होगी तो पता चलेगा कि असल में पूरे देश की मलाई किन दो परसेंट लोगों के हाथ में है सुप्रीम कोट में एक भी OBC जज नहीं कैबनेट सेकरेट तथा कथे पुछड़े वर्ग के प्रधान सेवक उनके यहां एक भी OBC अधिकारी नहीं किसी भी मंत्राले में सेकरेटरी स्थर के एकाद धलित OBC अधिकारी है एकाद स्टी अधिकारी है OBC जितने अधिक पदे हैं जो प्रभावशाली टांग से गवर्नर देख ले या कई देख ले सभी जगह से लगबग शुनने हैं लगबग शुनने और हम समाजिक संगट हैं मैं जस्टिस साहब से निवेदन करना चाहता हूँ चेतना की बात इन्होंने कही मैं किसी भी दल का कोई अलोचना नहीं कर रहा हूँ लेकिन यह हमें जानना पड़ेगा कि दोस्त कौन है दुश्मन को जो दल यह कहता है कि OBC की अरक्षन और OBC का प्रतिनित्व नहीं दिया जाएगा निश्चित तोर से वो हमारे दुश्मन मैं सिर्वालोचना की बात नहीं कर रहा हूँ मैं उन तमाम लोगों को दोश्मनता हूँ अगर उस दल के साथ वो खड़े होते हैं और उस संगटन के साथ खड़े होते हैं जो इस देश में हिंदूतु की बात करते हैं लेकिन मंदिरों में जहां राम मंदिर का ट्रस्ट पना तो एक भी OBC समुदाय का उसमें प्रतिनित्व नहीं थे तो आप समझें कि हमें किस तरह से आगे बढ़ना होगा मंदल कमिशन में कहा गया है कि there cannot be equality among unequals आसमान लोगों के बीच में समानता की बात करना बही मानी हो और इसके लिए जाती जनगरना बहुत आवश्यक है बिहार में जाती सर्वे शुरू हुआ हाई कोट ने उसको निरस्त कर दिया हाई कोट और सुप्रीम कोट बी टीम के तरह काम कर रही है किसकी बी टीम आप समझ रहे हो जो स्वेम नहीं लागू करते हैं उनके मादियम से करवाते है अब बताईए समविधान में सरवकील है यहां बेटे वह हैं बहुत सीनियर एड़ोकेट है प्रवधान किया गया कि ओब इसी जातियों को पहचानने के लिए कमिशन बनेगी सरवे होगा और अगर वो सरवे पार्लोमेंट से पास करके समविधानिक प्रवधानों के तहत किया जाता है तो हाई कोट क्या कहती है कि इससे निजिता का हनन होगा जब आपके धर्म का पता चलता है तो आपके निजिता का अनन नहीं होता है आप बताते हैं कि आपके घर में आप कितना पड़े हैं कितना लिखे हैं कितनी कुरसिया हैं कितने टेबुल है तो आपके निजिता का अनन नहीं होता है मज़ परदेश में ट्रांस जेंडर समुधाय को OBC का सीट काट कर दे दिया जाता है और पूरे देश में तमाम राजनेतिक दल जो तथाकतित रूप से समाजिक न्याय के पक्षके हैं उनसे वोट लेते हैं उनके प्रति उत्तरदायत में हैं उनका वो चुप बैठे मैं आज अनुरोद करता हूँ जस्टिस साहब से मैं अपनी बात समाधत करूँगा लेकिन उसके पहले आप से भी विंदी करता हूँ कि इस तरह से काम नहीं चलेगा अगर राजनेतिक दल आगे नहीं बढ़ रहा है तो देश में कास्ट सेंसस के लिए एक दिन पूरे देश को बंद करना बहुत जरूरी है अगर आप सहमत है तो जरूर मेरे साथ यह अगर आपी विल्सम साहब और जस्टिस साहब से करे मैं इनी बातों के साथ अपने तमाम जो हमारे लोग है जो हमारे निता थे सभी को मैं नमन करते हुए उत्तराखंड में आया हूँ यहां देव नहीं मैं समझता हूँ आप जो है जो यहां के पिछड़े वर्ग है जो यहां के स्टी कम्यूनिटी है वही हमारे देव है स्टी कम्यूनिटी है उनको मैं नमन करता हूँ और अपनी बात पुना जै पेरियार जै भीम जै मंदल कहके समाप्त करता हूँ नमस्क्राइब